Hello guys, welcome to my YouTube channel Aspirants Udaan. So मेरी जो आज की वीडियो है ये indiannavy से निकल कर सामने आ रही है। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि aganiveer के थ्रू ही indiannavy की हमारी जो recruitment प्रोसेस है वो चलेगी। तो फाइनली indiannavy ने भी अपनी recruitment की जो notification है वो जारी कर दी है। सो, जो भी लोग indiannavy की तैयारी कर रहे हैं या indiannavy से जुड़ना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पहले अगर वीडियो देखने से पहले जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब कीजिए और इस, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिए ताकि ये वीडियो उन तक पहुंच जाए जिनको जो indiannavy की काफ़ी तैयारी से टाइम से तैयारी से जुड़े हुए हैं। तो अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करते हैं तो ये इसकी जो एलिजिबिलिटी रहती है थोड़ी आ, अलग रहती है, बाकी जितने भी हमारे notification होती है उनसे थोड़ी डिफरेंट रहती है। तो सबसे पहले जो भी अनमैरिड मेल होंगे फीमेल होंगे ये उनके लिए रहेगी। Then aganiveer का आपको पता ही है प्रोसेस, जो चार साल की सर्विस रहेगी। Then क्या है हमारी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इसमें कैंडिडेट वो मांगा गया है जिसकी जो टेंथ क्लास यानी कि मैट्रिकुलेशन जो एग्जामिनेशन है वो पास होनी चाहिए। Then age bracket, इस चीज़ को ढंग से सुनिएगा क्योंकि एज ब्रैकेट जो रहती है वो सबसे डाइवर्स और सबसे कॉम्प्लेक्स रहती है। तो सबसे पहले indiannavy की जो एज ब्रैकेट है वो वन दिसंबर 1999 से 2005 के बीच में जो भी लोग हैं जिनकी डेट ऑफ बर्थ फॉल करती है वही इस सर्विस के लिए एलिजिबल रहेंगे। तो जो भी इस एज ब्रैकेट में आते हैं वो लोग जो हैं वो इस सर्विस से जुड़ सकते हैं। तो इसमें पोस्ट जो रहेगी हमारी एमआर की पोस्ट है बेसिकली ये, तो जिस पे हमारा एमआर की पोस्टें रहेंगी डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस में। Then क्या मैरिटल का मैंने पहले आपको बता दिया। और पे जो रहेगी हमारी थर्टी थाउजेंड पर मंथ जो रहेगी वो फिक्स रहेगी। इसके बाद जो इंक्रीमेंट होते हैं ना ईयर बेसिस पे वो इस पे अलग रहेंगे और अलाउंस जो रहेंगे वो अलग रहेंगे। तो then first year में जो आपकी सैलरी रहेगी वो थर्टी थाउजेंड रहेगी, सेकेंड ईयर में थर्टी थ्री हो जाएगी, थर्ड ईयर में थर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड हो जाएगी, then fourth year में फोर्टी थाउजेंड के आसपास हो जाएगी। बाकी इन हैंड हमारी अलग होती है, कंट्रीब्यूशन फॉर कॉर्पस फंड जो होता है aganiveer का उसकी अलग रहती है। तो बाकी ये चीज़ें डिफरेंट है। Then life insurance cover आपको इसमें मिलेगा, डेथ कॉम्पनसेशन मिलेगी, डिसेबिलिटी कॉम्पनसेशन मिलेगी, तो ये डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें मिलेंगी। अब हम बात करते हैं कि इसकी सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगी। तो पहले शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे कैंडिडेट कि टेंथ में उनकी क्या परसेंटेज है, परसेंटेज बेस पे एक अलग सेक्शन कैंडिडेट्स का बनाया जाएगा। Then क्या होगा, उनकी फिजिकल स्टैंडर्ड चेक किए जाएंगे, मतलब टेंथ में परसेंटेज बेस पे ही इसकी मेरिट प्रिपेयर की जाएगी। Then physical standard होगा जिसमें सबसे पहले हमारा क्या आ, देखा जाएगा कि जो मेल और फीमेल के लिए डिफरेंट रहेगा। वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर रन है उसको आपको छः मिनट तीस सेकंड में लड़कों का और आठ मिनट फीमेल्स का। उसके बाद स्क्वाट्स रहेंगे जिनको उठक बैठक कहते हैं, पुशअप रहेंगे जो सिर्फ मेल्स के लिए रहेंगे, फीमेल्स के लिए रहेंगे। Then bend knee sit up sit up रहेगा, तो ये सिर्फ मेल्स के लिए नहीं होगा, ये फीमेल्स के लिए होगा। तो इसके बाद सब चीज़ों के बाद एक फाइनल मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी जिसके आधार पे आपको पोस्ट मिलेगी। बाकी मेडिकल स्टैंडर्ड जो रहता है वो वैसे ही रहता है जैसे अदर जितने हमारे गवर्नमेंट के एग्ज़ाम होते हैं navy आर्मी से रिलेटेड, वैसा ही मेडिकल स्टैंडर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। लाइक सिक्स बाई सिक्स जो होते हैं आपकी आई सही होनी चाहिए, फिर वो सब चीज़ें जो हैं वो वैसा ही रहेगा इसमें। अब बेसिकली इस notification में ज़्यादा और कुछ है नहीं, बाकी इन्होंने कहा है कि अप्लाई जो रहेगा वो ऑनलाइन रहेगा। Then क्या रहेगा कि कोविड प्रोटोकॉल्स के तहत इसकी भर्ती की जाएगी। तो गाइस ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जो लोग भी navy से जुड़ना चाहते हैं तो वो इस notification पे ज़रूर ध्यान दें। Thank you guys.